नमस्कार स्टूडेंट्स, मैं doctor Sudesh Chaudhary physical chemistry YouTube channel में आप सभी का स्वागत करती हूँ। हम लोग ट्वेल्थ क्लास की फर्स्ट पेपर पढ़ रहे थे, फर्स्ट केमिस्ट्री, जिसमें हम Solid State स्टार्ट करवा रखा था। Solid State में मैं आप लोगों को तीन टॉपिक्स कंप्लीट करवा चुकी। पहला टॉपिक हमने पढ़ा था properties of solid state, second हमने पढ़ा था टाइप्स ऑफ सॉलिड स्टेट्स, जिसमें हमने दो टाइप्स पढ़े थे, क्रिस्टलाइन सॉलिड्स और अमरफोर्स सॉलिड्स। तीसरा टॉपिक हमने पढ़ा था टाइप्स ऑफ क्रिस्टलाइन सॉलिड्स, क्योंकि हम सारे जो भी पढ़ेंगे वो क्रिस्टलाइन सॉलिड्स ही पढ़ेंगे, तो हमने तीसरा टॉपिक पढ़ा टाइप्स ऑफ क्रिस्टलाइन सॉलिड्स। अब हम जो नया टॉपिक करने जा रहे हैं वो है crystallatticeanduniycell. चलो अब हम ये नया टॉपिक स्टार्ट करते हैं। इसको थोड़ा समझना, इंटरेस्टिंग टॉपिक है, आसानी से समझ में आ जाएगा, कोई बहुत ऐसा टॉपिक नहीं है कि हमें नहीं समझ में आए। चलो अब हम फोर्थ टॉपिक जो है वो स्टार्ट करने वाले हैं, crystallatticeanduniycell. सबसे पहले हमें क्रिस्टल लैटिस का पता होना चाहिए कि क्रिस्टल लैटिस क्या है। क्रिस्टल लैटिस क्या है कि जब कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स का एक रेगुलर अरेंजमेंट थ्री डी में किया जाता है और उनसे जो बनता है वो क्रिस्टल लैटिस होता है। थ्री डी के अंदर कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स के एक रेगुलर अरेंजमेंट को ही क्या कहा जाता है? क्रिस्टल लैटिस कहा जाता है। ये जो कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स हैं ये लैटिस पॉइंट कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे? लैटिस पॉइंट कहलाएंगे। इन कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स को जब हम आपस में मिला देते हैं एक लाइन के थ्रू, तो हमें क्या मिल जाता है? क्रिस्टल लैटिस मिलता है। क्या कहा मैंने? क्रिस्टल लैटिस क्या है? Regular arrangement of constituent Constituent particle in three D या स्पेस। देखो ये एक रेगुलर अरेंजमेंट है। इन पॉइंट्स को हम आपस में जब मिलाते हैं इस तरीके से इनको आगे बढ़ाते हुए चलेंगे हम, तो हमें क्या मिल जाएगा, एक लैटिस मिल जाएगा। लैटिस बनता हुआ चला जाएगा, आगे बढ़ाते जाएंगे पूरा एक लैटिस बनता हुआ चला जाएगा। और ये पॉइंट्स क्या कहलाते हैं हमारे, क्या कहलाएंगे, लैटिस पॉइंट, जिसपे का क्या प्रेजेंट रहता है, हमारा कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल प्रेजेंट रहता है। तो क्या है क्रिस्टल लैटिस की डेफिनेशन क्या है कि कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स का एक रेगुलर अरेंजमेंट, रेगुलर था कि भाई एक के बाद एक इस तरीके से कि पहले लाइन ऊपर की जो लाइन है वो इस तरीके से होगी, फिर इनके वॉइड्स में दूसरा कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल आएगा, फिर उनके वॉइड्स में तीसरे लाइन लेयर्स बनती जाएंगी। हम इनकी पैकिंग पढ़ेंगे, उसमें आपको और भी ज्यादा क्लियर हो जाएगा। और जब मैं इन कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स जो रेगुलर अरेंज थे इनको जब लाइन से मिला देती हूँ तो मुझे क्या मिल जाता है, क्रिस्टल लैटिस मिल जाता है। और ये इस क्रिस्टल लैटिस में जहां पे मुझे कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल प्रेजेंट होते हैं वो लैटिस पॉइंट कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं वो, लैटिस पॉइंट कहलाते हैं। अब देखो इस लैटिस, पूरे लैटिस के अंदर ये जो यूनिट है ये वाली, ये बार बार ही तो रिपीट हो रही है। ये जो यूनिट है ये सेम यूनिट यहाँ पे आ रही है, सेम यूनिट फिर और आएगी, मीन्स पूरे लैटिस जो है वो छोटे छोटे यूनिट सेल से मिलके बना हुआ होता है। जैसे हमारा जो घर है वो छोटे छोटे ईंटों से बनके, उन ईंटों का एक रेगुलर अरेंजमेंट होता है, मीन्स सेम ईंट एक के बाद दूसरी, एक ईंट के ऊपर दूसरी, दूसरी के ऊपर तीसरी, तीसरी के ऊपर, इस तरीके से पूरे घर को बनाते हैं। तो जो यूनिट ईंट जो होती है वो क्या होती है, यूनिट सेल का काम कर रही है। वैसे ही यूनिट सेल क्या है, कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स का एक रेगुलर अरेंजमेंट जो बार बार रिपीट होके पूरे लैटिस को फॉर्म करता है, वो क्या कहलाता है, यूनिट सेल कहलाती है। यूनिट सेल क्या है? Unit cell regular arrangement of constituent particles to form a small unit cell and unit cell repeat again repeat to form lattice. Crystal lattice unit cell से ही मिलके बना होता है। इन यूनिट सेल को बार बार रिपीट करने से क्या बनेगा हमारे पास, क्रिस्टल लैटिस फॉर्म हो जाएगा। तो यूनिट सेल क्या है, कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स का वो स्मॉल अरेंजमेंट जो बार बार रिपीट होने से पूरा क्रिस्टल लैटिस फॉर्म होता है, वो क्या कहलाती है, यूनिट सेल कहलाती है। यहां तक समझ में आ गया। अब हम इस यूनिट सेल के टाइप पढ़ेंगे, टाइप्स ऑफ यूनिट सेल। देखो हमने दो पॉइंट पढ़े थे, क्रिस्टल लैटिस। क्रिस्टल लैटिस तो क्या है, कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स का रेगुलर अरेंजमेंट थ्री डी के अंदर क्या कहलाता है, क्रिस्टल लैटिस कहलाता है। ये जो कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स हैं ये किसी पॉइंट पे प्रेजेंट होते हैं तो वो क्रिस्टल लैटिस कहलाएंगे। ये कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स का एक स्मॉल रेगुलर अरेंजमेंट जो बार बार रिपीट होके पूरे क्रिस्टल लैटिस को बना रहा है वो उसकी यूनिट कहलाती है। अब हम पढ़ रहे हैं types of unit cell.
Types of unit cell दो टाइप की होगी, सिंपल और सेंटर्ड। सिंपल यूनिट सेल और सेंटर्ड यूनिट सेल। हो सकता है आपकी बुक में डायरेक्ट ही फोर टाइप की यूनिट सेल दे, दे रखी हो। आप लोग सेंटर्ड यूनिट सेल और सिंपल यूनिट सेल से पढ़ोगे तो ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा, क्योंकि जैसे ही आप सेंटर्ड यूनिट सेल की बात करोगे तो आपके पास तीन टाइप की यूनिट सेल और हो जाती है। कौन कौन सी सेंटर्ड यूनिट सेल कौन कौन सी होती हैं? Body centred unit cell, face centred unit cell और edge centred unit cell. Body centred unit cell, face centred unit cell और एंड सेंटर्ड यूनिट सेल। इनके शॉर्ट फॉर्म होते हैं बी सी सी, ये एफ सी सी और ये ई सी सी। इनको शॉर्ट फॉर्म कहते हैं। टोटल यूनिट सेल्स जो होती हैं वो फोर टाइप्स की होती हैं। इनको हमने ब्रॉडली दो टाइप से डिवाइड किया, सिंपल यूनिट सेल और सेंटर्ड यूनिट सेल। इन सेंटर्ड यूनिट सेल को फिर से क्लासिफाइड किया गया body centred unit cell, face centred unit cell और एंड सेंटर्ड यूनिट सेल। अब हम इनकी डेफिनेशंस पढ़ेंगे कि सिंपल यूनिट सेल किसे कहते हैं, सेंटर्ड यूनिट सेल में बॉडी सेंटर्ड यूनिट सेल किसे कहा जाता है, फेस सेंटर्ड यूनिट सेल किसे कहते हैं, एज सेंटर्ड यूनिट सेल किसे कहा जाता है। देखो आप जिस कमरे में आप बैठे हो उस कमरे में की जो क्यूब की स्ट्रक्चर है उस क्यूब में हमें कितने कॉर्नर मिलते हैं? एट कॉर्नर मिलते हैं। याद रखना, जो हम पढ़ रहे हैं यूनिट सेल, वो हमारा एक कमरा जो है वो हमारा यूनिट सेल है। एक जो पूरा कमरा है वो यूनिट सेल है। उस कमरे को बार बार रिपीट करने से पूरा घर बना है। तो हम यूनिट सेल क्या पढ़ रहे हैं? कमरे की फॉर्म में।
देखो अब आप इस स्ट्रक्चर को ध्यान से देखना। सबसे पहले हमें इस पूरी स्ट्रक्चर का पता होना चाहिए, क्या क्या चीजें होती है इसमें। ये क्या है? कॉर्नर। कितने कॉर्नर है काउंट करो, one two three four five six seven और eight. Means eight corner present होते हैं। कितने कॉर्नर होते हैं? एट कॉर्नर प्रेजेंट होते हैं। ये क्या कहलाती हैं? एज कहलाती हैं इनकी। ये क्या कहलाएंगी? एज कहलाएंगी। कितनी एज है काउंट करो, one two three four five six seven eight nine, ये टेन, ये इलेवन, ये ट्वेल्व। एक कॉर्नर से एक कॉर्नर, इस कॉर्नर से ये कॉर्नर मिला रहे हैं तो एक बनेगी, इसको यहां से यहां मिला रहे हैं दो बनेगी। इस तरीके से आप काउंट करो इनको, वन टू थ्री फोर, ये वाली फाइव, ये वाली सिक्स, ये वाली सेवन, ये वाली एट, ये वाली नाइन, ये वाली टेन, ये वाली इलेवन और इसके पीछे वाली ट्वेल्व और ये इसके पीछे वाली ट्वेल्व, ट्वेल्व एजेस होती हैं। कितनी एजेस होती हैं इनमें? ट्वेल्व एजेस होती है। आप जिस रूम में बैठे हो उस रूम में देख लेना, रूम के कॉर्नर को एक कॉर्नर से दूसरे कॉर्नर को मैच करना, वन टू थ्री और फोर, फिर इधर चलना five six seven eight nine ten eleven और ट्वेल्व। ट्वेल्व एजेस होती हैं, एट कॉर्नर होते हैं, ट्वेल्व एजेस होती हैं। फेस काउंट करो, एक पूरी एक फेस, इसके अपोजिट पीछे की तरफ एक फेस, इधर एक फेस, इधर एक फेस, ऊपर और नीचे, मीन्स टोटल सिक्स फेसेस होती हैं। कितनी फेसेस होती हैं? सिक्स फेसेस होती हैं। ये तो हमें नंबर याद होने चाहिए कि एट कॉर्नर होते हैं, ट्वेल्व एजेस होती हैं और सिक्स फेस होते हैं। जिस रूम में आप लोग बैठे हो उसके रूम के कॉर्नर काउंट कर लो। दो कॉर्नर को मिलाने वाली जो लाइन है वो एज कहलाती है, और जो फेस जो है वो आपका पूरा एक जो स्क्वायर पार्ट जो बन रहा है वो उसका एक फेस कहलाता है। तो सिक्स हो गए, चार दीवारें हैं, एक ऊपर छत है और एक नीचे फर्श है। सिक्स फेसेस प्रेजेंट होती हैं, ट्वेल्व एजेस होती हैं और एट कॉर्नर होते हैं। ये हमें पता होंगे। तो अब हम इनके अंदर एक यूनिट सेल में कितने एटम प्रेजेंट हैं वो भी हम कैलकुलेट करते हुए चलेंगे। हम सिंपल यूनिट सेल क्या होते हैं? सारे के सारे कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स ओनली कॉर्नर पे होंगे तो उनको क्या कहा जाएगा? सिंपल यूनिट सेल कहा जाएगा। इसको परमेटिव यूनिट सेल भी कहा जाता है। इसमें सारे के सारे कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स जो होते हैं वो ओनली कॉर्नर पे प्रेजेंट होते हैं। Constituent particle present on the corner of unit cell. Unit cell के अंदर सारे के सारे किस पे प्रेजेंट होते हैं? कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स कॉर्नर पे प्रेजेंट होते हैं, तो उस सेल को क्या कहा जाता है? सिंपल यूनिट सेल कहा जाता है।
Body centred unit cell corner के साथ साथ यूनिट सेल के मिड में, बॉडी मीन्स उसके मिड पार्ट में भी प्रेजेंट हो, उसकी पूरी बॉडी के बीच में एक कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल प्रेजेंट होता है। कमरे के अंदर सेंटर में एक, कमरे के कोने के साथ साथ कमरे के सेंटर में भी एक पार्टिकल प्रेजेंट होता है। मीन्स यहाँ पे क्या है, कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल। मैं इनको थोड़ा सा हटा के इस तरीके से लिखती हूँ ताकि हम एक कंपैरेटिव स्टडी कर सके। यहाँ पे मैं लिख रही हूँ सिंपल, फिर हम body centred, face centred cubic unit cell पढ़ रहे हैं और एंड सेंटर्ड क्यूबिक सेल पढ़ रहे हैं। ये है सिंपल में सारे के सारे कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स कहाँ पे प्रेजेंट रहते हैं, कॉर्नर पे प्रेजेंट रहते हैं। All constituent particle present at the corner of unit cell. Unit cell के कॉर्नर पे ही प्रेजेंट होते हैं सारे के सारे कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स, तो उस यूनिट सेल को क्या कहा जाता है, सिंपल या प्रिमिटिव यूनिट सेल कहा जाता है। उसके बाद बॉडी सेंटर्ड यूनिट सेल, जिसमें कॉर्नर के साथ साथ बॉडी के मिड में भी एक कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल प्रेजेंट हो। Constituent particle present at corner as well as center of unit cell. Unit cell के सेंटर में भी एक पार्टी कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल प्रेजेंट होते हैं, वो क्या कहलाते हैं, बॉडी सेंटर्ड यूनिट सेल कहलाती है। जैसे आप रूम के मिड में कोई एक चीज रख दो तो वो क्या वो क्या बन जाएगा, कोने कोने के ऊपर पार्टिकल्स हैं और उनके बीच में एक पार्टिकल है, तो वो कौन सा बन जाएगा, बॉडी सेंटर्ड यूनिट सेल बन जाएगा। Face centred unit cell means कोने कॉर्नर के साथ साथ उनके फेस, फेस कितनी काउंट की थी हमने, सिक्स फेस। इन सिक्स फेस के मिडिल में भी पार्टिकल्स प्रेजेंट होते हैं। यहाँ कॉर्नर के साथ साथ particle present at corner as well as center of face, face के सेंटर में भी प्रेजेंट होते हैं पार्टिकल्स, तो वो क्या कहलाती है, फेस सेंटर्ड यूनिट सेल। जैसे ये फेस है, यहाँ पे कॉर्नर के साथ साथ इनके फेस के मिडिल पार्ट में भी, मान लो ये एक फेस है, इस फेस के मिडिल में भी एक कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल प्रेजेंट होता है, तो वो यूनिट जो है वो फेस सेंटर्ड यूनिट सेल कहलाएगी। एंड सेंटर्ड यूनिट सेल, यहाँ पे पार्टिकल कॉर्नर पे प्रेजेंट होते हैं and two opposite face, centre of two opposite face and centre of two opposite face, दो अपोजिट फेस के सेंटर पे पार्टिकल्स प्रेजेंट हो। देखो इसमें क्या था, जो ऑल सिक्स फेसेस थी उन सभी छह फेसेस के सेंटर में पार्टिकल प्रेजेंट थे, और यहाँ पे क्या है, कोई भी दो अपोजिट फेस, अपोजिट फेस क्या होंगी, जो आमने सामने की फेसेस होंगे, आमने सामने की जो दीवारें हैं, छत और जो फ्लोर है वो एक दूसरे के जो अपोजिट होंगी, छत और नीचे जो फर्श है वो एक दूसरे के अपोजिट फेस है, तो इनके सेंटर में जो पार्टिकल्स प्रेजेंट होते हैं वो उसको क्या कहेंगे, एंड सेंटर्ड। अब नंबर ऑफ पार्टिकल्स निकाल रहे हैं पर यूनिट सेल। अब हम कैलकुलेट कर रहे हैं कि पार्टिकल्स कितने कंट्रीब्यूट कर रहे हैं एक यूनिट सेल में। देखो एक कॉर्नर पे जो पार्टिकल प्रेजेंट है वो आपके कितने रूम बना सकता है, एक कॉर्नर जो है वो कितने रूम बना सकता है, चार एक जगह पे, मान लो ऊपर वाला फ्लोर पे चार बनाएगा उसी कोने को पकड़ के, और उसी कोने को पकड़ के नीचे चार बना देगा। मीन्स एक कॉर्नर से आठ रूम बन सकते हैं।
लगाओ दिमाग, एक जो कॉर्नर है रूम का कॉर्नर, उस कॉर्नर से चार ऊपर बना सकते हो आप रूम, एक ये रूम, एक इसके बगल में रूम, एक जो रूम बना उसके बगल में, और जो एक जिसमें अपन है उसके सामने वाला रूम, हो गए चार। और सेम उसी में नीचे चार बन सकते हैं, तो कितने बना दिए? आठ। एक कॉर्नर से हम आठ रूम बना सकते हैं। मीन्स वो एक कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल उस यूनिट सेल में कितना कंट्रीब्यूट कर रहा है कॉर्नर वाला। पहले तो ये सीखो कि वो कितना कंट्रीब्यूट करता है, फिर अपने आप निकाल लोगे। जो पार्टिकल कॉर्नर पे प्रेजेंट है, पार्टिकल प्रेजेंट एट कॉर्नर, वो कितना कंट्रीब्यूट कर रहा है उस यूनिट सेल में? वन बाई एट, क्योंकि एक सेल, एक कॉर्नर से हम आठ रूम बना रहे हैं, तो वो एक कोना जो है वो आठ रूमों में कंट्रीब्यूट कर रहा है, तो एक रूम में उसका कितना पार्टिसिपेशन हो जाएगा? वन बाई एट हो जाएगा। जो कॉर्नर पे एटम प्रेजेंट है उसका कंट्रीब्यूशन कितना रहेगा एक यूनिट सेल में? One by eight. यहां तक क्लियर। उसके बाद जो फेस पे प्रेजेंट है, ये दीवार, इस दीवार के सेंटर में कोई चीज है तो वो चीज कितने रूमों में आ सकती है? इस रूम में और इसके उधर वाले रूम में। मीन्स फेस के ऊपर जो एटम्स प्रेजेंट हैं वो दो ही यूनिट सेल में आते हैं। फेस के ऊपर जो एटम प्रेजेंट है वो दो ही यूनिट सेल में कंट्रीब्यूट करते हैं। मीन्स एक पर्टिकुलर यूनिट सेल में उनका कंट्रीब्यूशन क्या हो जाएगा? One by two. ध्यान रखो, फेस के ऊपर पार्टिकल रूम को ध्यान रखते हुए सारी चीजें आप ऑब्जर्व करोगे तो आपको सब आ जाएगा। Particle present at centre of face, face के सेंटर में होगा तो उसका कितना कंट्रीब्यूशन होगा? आप एक फेस से, एक पूरी उस फेस से या एक दीवार से कितने रूम बना रहे हो? दो ही तो रूम बना रहे हो, एक ये वाला रूम और एक इधर वाला रूम, मीन्स दो ही रूम बन रहे हैं, तो उसमें कितना कितने हो जाएगा कंट्रीब्यूशन? वन बाय टू। कि इस दीवार का इस रूम में कितना कंट्रीब्यूशन है? One by two.
तीसरा, particle present at the centre of body. इस रूम में जो अंदर जो चीज है वो सारी की सारी इसी रूम में कंट्रीब्यूट होगी। ऐसा थोड़ी है कि बाहर वाले में कंट्रीब्यूट हो रही है, किसी और दूसरे रूम में। जो मिडिल में जो चीजें आ रही हैं वो इसी रूम में कंट्रीब्यूट हो रही हैं, बाहर के रूम में कोई भी किसी भी तरीके का कंट्रीब्यूशन नहीं है। मीन्स दूसरी यूनिट सेल में उस पार्टिकल का कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है, पूरा का पूरा उसी यूनिट सेल में कंट्रीब्यूशन है। तो क्या है? Particle present at center of body कितना कंट्रीब्यूशन होगा? तो कंप्लीटली वन। अब हम निकालेंगे किनमें कितने atoms per unit cell present होते हैं। ये हमें पता चल गया तो अब हम आसानी से निकाल लेंगे। Per unit cell number of atoms निकालते हैं। पहला हमने पढ़ा simple unit cell. Simple unit cell में हमने ये कहा कि कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स जो हैं वो केवल और केवल कॉर्नर पे रखे होते हैं। कितने कॉर्नर होते हैं? एट कॉर्नर होते हैं, एट कॉर्नर होते हैं। एक कॉर्नर पे रखने वाले पार्टिकल्स का कितना कंट्रीब्यूशन होता है? वन बाय एट कंट्रीब्यूशन होता है। Particle contribution at corner in a unit cell one by eight. कितने पार्टिकल हैं? एट पार्टिकल हैं। एक का वन बाय एट है तो एट पार्टिकल्स का कितना कंट्रीब्यूशन होगा?
Eight into one upon eight कितना होगा? वन। तो आपसे पूछा जाए सिंपल यूनिट सेल में कितने पार्टिकल्स होते हैं, एक पार्टिकल पर यूनिट सेल होता है। अब निकालते हैं हम body centred. Body centred unit cell क्या होगा? इसमें कॉर्नर के साथ साथ इनकी बॉडी के अंदर भी एक पार्टिकल प्रेजेंट होगा। कॉर्नर पे जो प्रेजेंट पार्टिकल्स हैं उनका कंट्रीब्यूशन वन बाई एट है और आठ कॉर्नर है तो कितना होगा? Number of particle contribution in unit cell at corner. Corner पे जो पार्टिकल्स प्रेजेंट हैं उनका कितना कंट्रीब्यूशन है यूनिट सेल में? वन अपॉन एट, एक का कंट्रीब्यूशन है, टोटल आठ कॉर्नर होते हैं, वन होता है। Number of particles contribution at body centred, body में जितना भी पार्टिकल, बॉडी में बॉडी के सेंटर में जो पार्टिकल है उसका कंप्लीटली कंट्रीब्यूशन होगा उसी यूनिट सेल में, दूसरी यूनिट सेल में उसका कोई कंट्रीब्यूशन नहीं होगा, तो उसका कंप्लीटली कंट्रीब्यूशन है, इसलिए मैंने वन यूज किया है। तो total number of particle per unit cell कितने आ गए हमारे पास? दो। एक कॉर्नर वाले पार्टिकल्स आए और एक बॉडी वाला पार्टिकल आ गया, तो कितने आ गए? दो। तो आपसे पूछा जाए बॉडी सेंटर्ड यूनिट सेल में कितने नंबर ऑफ पार्टिकल्स होते हैं? दो। उसके बाद तीसरा है फेस सेंटर्ड। कहाँ पे रखेंगे ये? आठ कॉर्नर पे रखे जाते हैं, उनका तो कितना कंट्रीब्यूशन होगा कॉर्नर वालों का, तो ये तो कॉर्नर वालों का है, कॉर्नर पे जो पार्टिकल प्रेजेंट है उनका कितना कंट्रीब्यूशन होगा? एट कोने हैं, एक कॉर्नर पे रखे हुए पार्टिकल का कंट्रीब्यूशन वन बाई एट है, तो कितना होगा? Eight into one by eight. उसके बाद क्या होंगे? फेस कितनी है? सिक्स फेसेस है और इन फेसेस के सेंटर में रखा गया है तो छह, सिक्स हो गए। और एक फेस पे रखे हुए पार्टिकल्स का कितना कंट्रीब्यूशन होता है? वन बाय टू कंट्रीब्यूशन होता है उस यूनिट सेल में। कितना आ गया? फोर। फोर पार्टिकल्स निकल के आ, आते हैं फेस सेंटर्ड यूनिट सेल में। फेस सेंटर्ड यूनिट सेल में कितने पार्टिकल्स होते हैं? एक यूनिट सेल में कितने पार्टिकल्स का कंट्रीब्यूशन होता है? फोर पार्टिकल्स का कंट्रीब्यूशन होता है। उसके बाद चौथा था end centred unit cell. End centred unit cell में हमने क्या कहा था? अपोजिट फेस, कोई भी दो अपोजिट फेस पे रखे हुए हैं, कॉर्नर पे रखने वालों का eight into one upon eight plus दो अपोजिट फेस, फेस तो सिक्स होती हैं, लेकिन हमने जब इसको पढ़ा था तो मैंने ये कहा था दो अपोजिट फेस के सेंटर में भी एटम रखे जाते हैं, तो केवल दो ही फेस यूज कर रहे हैं हम, दो और एक फेस का कंट्रीब्यूशन वन बाय टू है, तो कितना आया? टू। इसमें कितने नंबर ऑफ एटम आ गए? टू। वन प्लस वन कितने आ गए? टू। आज हमने पढ़ा यूनिट सेल और क्रिस्टल लैटिस। यूनिट सेल को हमने तीन टाइप से डिवाइड किया था, दो पहले दो टाइप से डिवाइड किया, उसके बाद जो सेंटर्ड यूनिट सेल है उसको फिर से तीन टाइप में डिवाइड किया, इसलिए टोटल चार टाइप की यूनिट सेल हमने स्टडी की और उसमें कितने नंबर ऑफ पार्टिकल्स कंट्रीब्यूट कर रहे हैं वो भी हमने स्टडी किया। Thank you.